बिहार शिक्षक बहाली के तृतीय चरण की काउंसलिंग से जुड़ी हुई काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए निकल कर आ रही है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का आयोजन हुआ था, जिसमें शिक्षा विभाग के तमाम पदाधिकारी के साथ साथ जिला के तमाम शिक्षा पदाधिकारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में भाग लिए थे और फाइनली आप सभी अभ्यर्थियों की counselling, joining letter, document verification से जुड़ी हुई काउंसलिंग कैसे होगी, पूरी अपडेट इस नोटिस में जो है जारी कर दिया गया है। पूरी अपडेट इस वीडियो में बताई जाएगी। अगर आप काउंसलिंग कराने जा रहे हैं या अगर आप काउंसलिंग करा लिए हैं तो उन सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए ये वीडियो जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। तो आप पूरे वीडियो को अंत तक देखते रहिए। देख सकते हैं बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा नोटिस जो है जारी कर दिया गया है। संजय कुमार अपर मुख्य सचिव जो कि शिक्षा विभाग से हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि फाइनली जो काउंसलिंग होनी है वो डेट फिक्स हो चुका है, वैसी डेट पर आपकी काउंसलिंग होगी और आपके जिला मुख्यालय और प्रखंड स्तर पे जो काउंसलिंग होनी है, जो डेट निर्धारित है उसी डेट पर आपकी काउंसलिंग होगी। कोरोना गाइडलाइन का जो है पूरा पालन किया जाएगा, पूरी सावधानी बरती जाएगी और इसमें सैनिटाइजर, आवश्यक मेडिकल टीम वहाँ पर प्रतिनियुक्त होंगे, थर्मल स्कैनिंग होगी, सैनिटाइजर, मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग सबका पालन जो है किया जाएगा और कोरोना प्रोटोकॉल का पूरा पालन किया जाएगा। शिक्षा विभाग जो है काउंसलिंग संघ केंद्र पर जिला शिक्षा पदाधिकारी की सहमति के बाद ही जो नोटिस जो है एनआईसी के वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है, जहाँ का जारी नहीं होगा वहाँ की जारी होगी। साथ में जिन पंचायत नियोजन इकाइयों से डॉक्यूमेंट्स नहीं मिले हैं उन्हें सख्त आदेश दिया गया है कि जल्द से जल्द उनकी जो भी डॉक्यूमेंट है वो ले ली जाए, अगर नहीं देते हैं तो कानूनी कार्रवाई उस पर करनी है। फाइनली जितने भी चयनित अभ्यर्थी हैं जिनकी पहले से चयन हो चुका है और जिनकी डॉक्यूमेंट जमा नहीं हुई है, उसे आदेश दिया गया है कि उस पर कानूनी कार्रवाई करते हुए उस बहाली प्रक्रिया को स्थगित कर देना है जहां की डॉक्यूमेंट अभी तक जमा नहीं किया गया है और उस बीओ और सचिव पर और जिला शिक्षा पदाधिकारी सब पर कानूनी कार्रवाई होगी अगर डॉक्यूमेंट जमा नहीं करते हैं। दोस्तों देख सकते हैं कि नई काउंसलिंग जो होगी उसकी काउंसलिंग होने के अंत में यानी कि शाम के पाँच बजे जो भी जिन भी अभ्यर्थी का जिनका भी काउंसलिंग होगा उन सभी का डिटेल जो है व्हाट्सएप के माध्यम से या दूत के माध्यम से या जैसे भी हो जिला को सौंपनी है। अगर नहीं होती है तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। नियुक्ति प्रक्रिया में आरक्षण रोस्टर का अनुपालन करते हुए सभी की काउंसलिंग प्रक्रिया जो है संपन्न होगी। काउंसलिंग के दौरान 10-10 कैंडिडेट्स का नाम जो है वरीयता के आधार पर बुलाई जाएगी और उसी के आधार पर जो है व्यक्तिगत प्रवेश मिलेगा, अन्यथा अन्य किसी को प्रवेश नहीं मिलेगा। यानी कि ऊपर से 10 कैंडिडेट्स का नाम बुलाया जाएगा जो दस कैंडिडेट्स ऊपर के होंगे वही लोग जो है आगे जाकर अपना काउंसलिंग करा पाएंगे। देख सकते हैं दस कैंडिडेट क्रमवार नाम उनका बुलाया जाएगा। काउंसलिंग स्तर पर माइक लगाकर जो है नाम बोला जाएगा और अभ्यर्थी जो है अपने नामों को सुनेंगे। जैसे ही उनकी नाम आएगी वो जाएंगे अपना काउंसलिंग करवाएंगे। साथ में पंचायत प्रखंड में नवनियुक्त मुखिया जो लोग हैं उन लोगों की नियोजन इकाइयों की सहयोग नहीं दे रहे हैं उन लोगों को देना है। अगर नहीं देते हैं तो उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए देख सकते हैं कि विभाग की अपेक्षा है कि काउंसलिंग का कार्य निर्गत विभागीय अधिसूचना के तहत जो समय सारणी निर्धारित की गई है उसी का पालन जो है किया जाएगा। गाइडलाइन का, कोरोना गाइडलाइन का भी पालन किया जाएगा। फाइनली संजय कुमार अपर मुख्य सचिव के द्वारा जो है इस लेटर को जो है जारी कर दिया गया है चौदह जनवरी 2022 के डेट में। फाइनली आप सभी अभ्यर्थी जो लोग चिंतित थे कि आज के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के बाद क्या होगा, तो फाइनली एक बड़ी अपडेट निकल कर आई कि आपकी काउंसलिंग होगी, कोरोना गाइडलाइन का पालन किया जाएगा और जो समय सारणी निर्धारित की गई है उसी समय सारणी पर आपकी काउंसलिंग होगी। एक बड़ी फैसला, बड़ी खुशखबरी वाली अपडेट आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए निकल कर आ रही है। जो लोग तीसरे चरण की काउंसलिंग का इंतजार कर रहे हैं या वैसे जो लोग काउंसलिंग हो गया है उन लोगों की नियुक्ति पत्र जो है दी जाएगी, क्योंकि उनकी सत्यापन जिनकी हो चुकी है जल्द से जल्द रिपोर्ट करना है। शिक्षा विभाग को इस लेटर में भी मेंशन कर दिया गया है। तो जल्द से जल्द आपकी बहाली प्रक्रिया आगे बढ़ने जा रही है, तो बिल्कुल कूल रहिए और अपने कामों में लगे रहिए और जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको इकट्ठा करना है कर लीजिए, क्योंकि आपको जो है सारे डॉक्यूमेंट्स आपको जो है ओरिजिनल आपको दिखाने होंगे, जीरोक्स आपको दिखाने होंगे, तो उन सारे डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठा करके आप अभी से ही रख लें। जाति आवासीय आय सब आप बनवा के रख ले, बेहतर होगा अभी से ही। दोस्तों ये बड़ी अपडेट आप सभी तमाम अभ्यर्थियों के लिए अपने चैनल पर प्रोवाइड की जा रही है। बिहार बिहार शिक्षक बहाली पर जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि हर एक अपडेट आपको मिल सके। काउंसलिंग के समय जो प्राप्ति रसीद लेकर जाना है उस पर मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है, आप जाकर देखिए और उस लेटर को जो है, उस फॉर्म को जो है लेकर जरूर जाए काउंसलिंग स्थल पर। Thank you video देखने के लिए।